Tikku speaking about homogeneous hydrogenation for class third year. Ethene के हाइड्रोजनेशन क्रिया में निकिल, कॉपर, पैलेडियम और प्लेटिनम की उपस्थिति से उच्च ताप व दाब पर होती है। यह अभिक्रिया इथीन प्लस हाइड्रोजन निकिल की उपस्थिति में इथेन बनाती है। इस हाइड्रोजनेशन की अभिक्रिया के लिए सबसे पहले प्रभावी उत्प्रेरक के रूप में खोज करी गई विल्किंसन उत्प्रेरक से। विल्किंसन उत्प्रेरक बहुत ही आसानी से इस तरह के कंपाउंड्स बनाता है, जिसके अंदर रोडियम, रिहीनियम इस तरह के धातु, संक्रमण धातु पाए जाते हैं, जैसे rhodium, rhenium, cobalt, iridium, palladium, platinum, copper, silver and so on. Radium के दो संकुल हाइड्रोजनकरण से प्राप्त होते हैं। इसके लिए विभिन्न क्रियाएँ करिए कराई जाती हैं, जिनके अंदर अलग अलग प्रकार के उत्प्रेरकों का इस्तेमाल किया जाता है। डाईहाइड्रो संकुल क्रिया विधि। डाईहाइड्रो संकुल क्रिया विधि के अंदर डाईहाइड्राइड्स को एडिशन में लिया जाता है। इस एडिशन के लिए हम जैसे रिहीनियम के साथ ट्राइफिनाइल फॉस्फीन लेते हैं और ट्राइफिनाइल फॉस्फीन के साथ हम इसको एसिटाइलिन के साथ रिएक्ट करके इसके विभिन्न कंपाउंड्स बनाते हैं। ये एक तरह का लंबा चक्र है जिसके अंदर के रिहीनियम के कंपाउंड्स चलते हैं। हाइड्रो संकुल थ्री दो एक अणु ट्राइफिनाइल फॉस्फेन का त्याग कर नया हाइड्रो संकुल बनाता है। संकुल तीन एथेन के अणु बनने पर जो कंपाउंड बनता है वो एक लंबी चेन में चलता रहता है। यह एक रिडक्टिव एलिमिनेशन कहलाता है। इस वर्तमान में रिहीनियम प्लस थ्री से रिहीनियम प्लस वन में अपचयित होता है। मोनोडिडो संकुल की अभिक्रिया। When we have this type of अभिक्रिया, एक हाइड्राइड लिगेंड को अभिक्रिया में एल्केन के योग से पूर्व चक्र में डाला जाता है। इस तरह के पूर्व चक्र में डालने से जो मोनोहाइड्रो संकुलन की क्रिया होती है, उसके अंदर सबसे पहले हम ट्राइफिनाइल फॉस्फीन से रिएक्शन कराते हैं, जिसके अंदर हमारा दूसरा कंपाउंड बनता है कोबाल्ट के कॉम्बिनेशन से। फिर तीस दो कंपाउंड्स बनते हैं, एक के अंदर तो कोबाल्ट और क्लोराइड दोनों हैं और एक के अंदर क्लोराइड नहीं है। रोडियम उत्प्रेरक एनफ्लिन अणु के साथ अभिक्रिया करके विभिन्न प्रकार के हाइड्रोजनेटेड कंपाउंड्स बनाता है। C H two C H two से आप R C H two C H two R बना सकते हैं और इस तरह से करके आपकी चेन जो है वो एल्कीन के साथ एंड अप करती है। चेन के एल्कीन के साथ एंड अप करने के बाद जो कंपाउंड्स बनते हैं वो आपके कीटोन और एल्डिहाइड दोनों ही तरह के कंपाउंड्स होते हैं। नेक्स्ट टॉपिक है इसका मेटल कार्बोनाइल्स। मेटल कार्बोनाइल्स ऐसे यौगिक हैं जिनके अंदर मेटल कार्बोनाइल समूह के साथ में कंपाउंड कंपाउंड बनाता है। इनका क्लासिफिकेशन सबसे पहले होते हैं मोनोन्यूक्लियर कार्बोनाइल्स। मोनोन्यूक्लियर कार्बोनाइल्स यानी ऐसे कार्बोनाइल्स जिनके अंदर एक ही मेटल एटम पाया जाता है, यानी कि जिनके अंदर एक ही मेटल एटम पाया जाता है, जैसे कि वेनेडियम सी ओ सिक्स। दूसरे हैं डायमर्स यानी डाई मोनोडेंटेट डाइडेंटेट कार्बोनाइल्स जिनके अंदर दो मेटल आयंस पाए जाते हैं और प्रत्येक मेटल आयंस के साथ कार्बोनाइल समूह अलग-अलग जुड़ते हैं और दोनों मेटल एटम्स एक दूसरे के साथ में जुड़ते हैं। तीसरे हैं आपके three metal carbonyls. Three metal carbonyls के अंदर तीन मेटल एटम्स पाए जाते हैं। नेक्स्ट आते हैं आपके धातु कार्बोनाइल्स की बॉन्डिंग। धातु कार्बोनाइल्स की बॉन्डिंग के अंदर मेटल और कार्बोनाइल समूह के बीच में बॉन्ड बनता है। जैसे कार्बन मोनोऑक्साइड जो होता है उसके अंदर कार्बन इलेक्ट्रॉन एटम डोनेट करता है मेटल को और फिर इनके बीच में एक बॉन्ड बनता है। एक डबल बॉन्डेड स्ट्रक्चर है और एक सिंगल बॉन्डेड स्ट्रक्चर है, तो डबल बॉन्डेड स्ट्रक्चर के साथ में इनका कॉम्बिनेशन बनता है। नेक्स्ट है मेटल्स की जो ऑर्बिटल्स कंबाइन करती हैं। पहले हमारे मेटल की जो खाली ऑर्बिटल है वो कार्बोनाइल की भरी हुई ऑर्बिटल से कंबाइन करके सिग्मा बॉन्ड बनाती है और फिर उसके बाद जो मेटल के ऊपर जो नेगेटिव चार्ज आ जाता है उसके अंदर मेटल अपनी भरी हुई ऑर्बिटल से कार्बोनाइल ग्रुप की खाली ऑर्बिटल के साथ कंबाइन करके पाई बॉन्ड बनाता है। तो इसको बोलते हैं D pi P pi back bonding, यानी कि इलेक्ट्रॉन जो है वो पीछे की तरफ चलता आ रहा है। अब इन क्रिस्टल्स के स्ट्रक्चर और कलर किस तरह के होते हैं, जैसे वेनेडियम जो है वेनेडियम कार्बोनाइल जो है वो काले रंग का होता है। क्रोमियम क्रिस्टल जो है वो रंगीन होता है और मैंगनीज जो है वो स्वर्णिम होता है। आयरन जो है वो पीला होता है और निकल जो है वो रंगीन द्रव के रूप में पाया जाता है।